नमस्ते मैं शेफ रोस फ्रॉम पैनासॉनिक मैं लेका है हूँ आज आग के लिए अगवानी चिकन की रैसिपी जिसकी समागरी इस परकार है हमने लिए चिकन देसी गी और पेस्ट तयार किया है मैंने हरा दनिया हरी मिर्चे और अध्रक लसन का पेस्ट और प्यास को डालके पेस्ट बना लिए है थोड़ा सा नीवू का रस लिए है मैंने और 200 ग्राम के करीब मैंने दई लिए है और क्रीम डालेंगे नमक स्वाध तो आईए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी अब हमें एक बाउल में लेंगे चिकन को जिसे मैंने अच्छे से धूली है उपर सा डालेंगे मैं इसमें नेवू का रस इसे ता हम अच्छे से मिक्स कर देंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाध अनू सार अब हम इसे रखेंगे अपने फ्रीज में पंदर मिनट के लिए हमने चिकन को फ्रीज में रखा था पंदर मिनट के लिए अब बाग्ये समान इसमें मिक्स करेंगे जैसे कि हमारी चटनी बड़ा लिंगे समें क्रीम बड़ा लिंगे समें दई अब जैसे कि हमने ये समान डाल के इसमें मिक्स कर लिया था तो अब हम इसे आदे गिंट रखेंगे फ्रीड में मैंने माइक्रोव से बॉल ले लिया जिसमें वाहने डाला या देशीघी अब हम इसे करेंगे गरम माईपर में अपने पेनासोनिक माईक्रोव में करेंगे हम इसे करम अब एक मिनट के लिए हमने में छुड दिया ता टाइम वह उचुका है कम्प्लेट अब हम इसे हमने जो दिया था टाइम वो भी हो चुगा है कम्प्लेट गी के लिए गी हमारा हो चुगा है गरम अच्छा है तो कि अबने मेंगनेट उसको निकालके हम घी में आड करेंगे इसमें चिकन आड करने के बाद हम करेंगे इसे मिक्स अच्छे से जैसे कि हमने कर लिए इसे मिक्स अच्छे से अब हम इसे रखेंगे पैनासॉनिक माइट्रेग में अपने इसे तीन मिर्ट के लिए अब हम इसे निकालेंगे और इसे अब हम इसे एक बार करेंगे मिक्स अच्छे से अब हम इसे अब हम इसे चिकन को करेंगे ग्रेवी में आड है जो इसे और इसे कि अब इसे मिक्स कर के यह लिन्ट लगा गए अपने माइक्रेव में रखेंगे पैनासॉनिक में 6 मिनट के लिए हमने जो दिया था टाइम वह चुक है कम्प्लेट अब हमें से इस बार निगा लेंगे माइक्वेड में से अच्छे से करेंगे मिक्स मिक्स करने के बाद हम विशे से रखेंगे अबने माइक्रोड में वाफसी से छे मिनट गलें पनासोनिक में हुआ है हमने जो दिया था टाइम वह चुक है कम्प्लेट अब हम इसे निकलेंगे भार इस एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और देखें यह हुचुक है तयार